अस्सलाम व्यूअर्स, कैसे हैं आप लोग? मेरे चैनल में आपका ढेर सारा welcome है। दोस्तों, आज मैं आपसे एक ऐसे face pack, ऐसे उपटन की रेमेडी शेयर करने वाला हूं जो आप अपने फेस के अलावा अपनी बॉडी पर किसी भी पार्ट पर यूज़ कर सकते हैं। अगर आपको टैनिंग हुई है या डलनेस है, आपको ब्राइटनिंग चाहिए, अगर आपको कलर फेयर करना है तो ये बहुत अच्छा इफेक्टिव फेस मास्क है। अगर आप इसको रूटीन में यूज़ करेंगे तो आपको इसके हंड्रेड परसेंट रिजल्ट्स मिलेंगे। और सबसे बड़ी बात है कि ये नेचुरल है और इसका कोई भी साइड इफ़ेक्ट नहीं होने वाला है। आपको गर्दन पर लगाना है, फेस पर लगाना है या बॉडी के किसी भी हिस्से पर लगाना है, आप इसको यूज़ कर सकते हैं। आपको इसके बहुत अच्छे और इफेक्टिव रिजल्ट्स मिलेंगे, ठीक है ना। और आप इसमें जो भी इंग्रेडिएंट्स ऐड करेंगे, जो भी इस मास्क की प्रिपरेशन के लिए जो भी चीज़ें रिक्वायर हैं वो आपको आपके किचन में ही मिल जाएंगी, आपको बाहर से लाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ठीक है ना। तो प्रिपरेशन स्टार्ट कर लेते हैं, कैसे बनाना है इस मास्क को। तो दोस्तों, सबसे पहले जो है ना आपको राइस चाहिए, चावल। चावल जो है वो कोई भी हो सकते हैं, टोटा चावल हो सकते हैं आपके छियासी के, सुपर के, सेला के, कोई भी चावल हो सकते हैं, स्टीम के चावल हो सकते हैं, ठीक है। कोई भी चावल है, आपको हंड्रेड ग्राम चावल चाहिए, ठीक है। चावल के अंदर जो होता है ना वो स्टार्च होता है, वो आपके डेड सेल्स को एक्सफोलिएट करता है। डेड सेल्स हटेंगे तो आपकी पिगमेंटेशन भी कम होगी। अगर आपके फेस पर पिगमेंटेशन है या फिर टैनिंग हुई है, डलनेस है, क्योंकि डेड सेल जो ऊपर से हटते हैं ना वो पिगमेंटेड डेड सेल हट जाएं तो नीचे से न्यू सेल्स आ जाते हैं। जो न्यू सेल्स आते हैं ना उन पे कोई भी ऐसी प्रॉब्लम नहीं होती है, ठीक है। तो दूसरा जो इंग्रेडिएंट हम इस मास्क में ऐड करने वाले हैं ना वो है मसूर की दाल, ठीक है। जो हल्की पिंकिश कलर की, ऑरेंजिश कलर की दाल होती है ना, जिसको दालों की रानी भी कहा जाता है, मसूर की दाल, ठीक है। इसको पल्स भी कहा जाता है। ये बहुत इफेक्टिव, बहुत अच्छी रेमेडीज़ में यूज़ होती है। लोग इसकी नाइट क्रीम्स भी बनाते हैं, ठीक है ना। तो आपने जो है ना सौ ग्राम चावल लेना है और पचास ग्राम मसूर की दाल लेनी है, ठीक है। मसूर की दाल जो है ना पचास ग्राम लेनी है और चावल जो है वो हंड्रेड ग्राम लेना है, ठीक है। अब इन दोनों को ना आपने भिगो कर रख देना है, ठीक है। भिगो कर जो है ना आपने अड़तालीस घंटे के लिए रखना है इसको, दो दिन और दो रातों के लिए भिगो कर रखना है, ठीक है, ताकि इसके जो इंजाइम्स हैं ना वो एक्टिवेट हो जाएं। जब इसके इंजाइम एक्टिवेट हो जाएंगे तो आपको इसके बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे, ठीक है। आपने जो है ना वो दो दिन दो रातें अड़तालीस घंटे के लिए इसको भिगो कर रख देना है। फिर दो अड़तालीस घंटों के बाद जो है ना इसमें से पानी निकाल देना आपने, ठीक है। पानी निकाल कर इसको किसी मलमल के कपड़े पर डाल दें आप इस चावल और इस दाल को, जो मसूर की दाल है, इसको एक कपड़े पर रख दें, कपड़े पर निकाल दें और एक दो दिन के लिए सूखने दें, ठीक है ना। जब ये एक दो दिन तक ये सूख जाएगी दाल, आपको लग जाएगा, पता चल जाएगा कि ये दाल सूख चुकी है, ये चावल सूख चुके हैं, तो आपने क्या करना है, इसको जो है ना वो ग्राइंडर में पीस लेना है, ठीक है। अच्छी तरह से पीस कर इसका जो है ना वो बारीक एक पाउडर बना लें, ठीक है।
और इसको किसी मलमल या किसी बारीक छन्नी में जो है ना इसको छान लें, ठीक है। छान कर फिर क्या करना, आपने इसके अंदर आधा चम्मच जो है ना वो हल्दी का ऐड करना है, ठीक है। हल्दी का ऐड करके ये आपका face pack तैयार हो गया है, आपका नेचुरल उपटन तैयार हो गया है। इसको आपने जो है ना अब किसी एयर टाइट कंटेनर में डाल के रख लेना है और जब भी इसको यूज़ करना है ना आपने कच्चे दूध के साथ इसका face pack बनाना है, ठीक है ना। आप थिक जितना एक चम्मच लें इस face pack में से, इस पाउडर जो आपने उपटन बनाया है इसका एक चम्मच लें, उसके अंदर आपने जो है ना वो कच्चा दूध मिलाना, ठीक है, जितना जिससे आपका थिक पेस्ट बन जाए जो आपके फेस पर इजीली अप्लाई हो जाए, ठीक है ना। कच्चा दूध जो है ना वो बहुत अच्छा है। अगर आपको कच्चा दूध नहीं मिलता तो आप दही के साथ भी आप इसका face pack बना सकते हैं। जैसा जो भी आपको चीज़ मिलती है उसके साथ इसका face pack बनाएं। आप इसको डेली रूटीन में यूज़ कर सकते हैं। अगर आपके पास टाइम है तो आप इसको डेली रूटीन में यूज़ करें। अगर आपके पास टाइम नहीं होता तो आप इसको एक दिन छोड़कर एक दिन भी यूज़ कर सकते हैं। जिस्म के किसी भी हिस्से पर आप इसको लगा सकते हैं। आप अपने फेस पर, अपनी गर्दन पर भी इसको लगा सकते हैं। और आपने जो है ना इस face pack को लगाकर 15 से 20 मिनट तक छोड़ देना, ठीक है। 15 से 20 मिनट तक छोड़ देना है। जब ये ड्राई हो जाए या फिर ड्राई हो जाएगा ना 15-20 मिनट बाद, फिर आपने पानी में अपनी फिंगर्स को डिप करना है और हल्का हल्का मसाज करके जो है ना इसको उतार देना है। आप देखेंगे कि आपकी स्किन नेचुरली ग्लो करने लग गई है, आपके पिगमेंटेड डेड सेल हट गए हैं, नीचे से न्यू सेल्स आ गए हैं। जो दाल होती है ना मसूर की दाल, ये आपके डेड सेल्स को एक्सफोलिएट करती है और जो न्यू सेल्स नीचे से आते हैं ना उनको नरिशमेंट देती है, उनको ताकत देती है। ये बहुत अच्छी होती है। आप इस रेमेडी को ज़रूर यूज़ करिएगा। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा, मैं मोटिवेट होता हूँ आपके लाइक से। और मुझे आप इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। Thank you so much. Subscribe ज़रूर करना है। Thank you so much guys. अल्लाह हाफिज़, बाय बाय।